कच्चा पापड़ पक्का पापड़, पक्का पापड़ कच्चा पापड़, पके पेड़ पे पब, ओहो ये टंग ट्विस्टर भी ना, पता है कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं नौकरी करने के लिए। ये सारे मुहावरे और टंग ट्विस्टर आपने सुने ही होंगे। इन सब में एक वर्ड कॉमन है जो है पापड़। जी हाँ दोस्तों, पापड़ भारत में बहुत ज्यादा लोकप्रिय है। भाई जो चीज इतनी ज्यादा लोकप्रिय हो वो बनती कैसे है, ये तो जरूर सीखना चाहिए। भारत में पापड़ बहुत ही लोकप्रिय है। पापड़ ना कि सिर्फ हमारी भारतीय भोजन की थाली का अहम हिस्सा है, बल्कि पापड़ जो है वो हर वक्त इस्तेमाल किया जाता है जब भी हम बाहर खाना खाने जाते हैं या फिर घर में अगर कोई मेहमान आता है या फिर आम तौर पे रोज। लोग पापड़ के बिल्कुल दीवाने हैं। और आपको तो पता ही होगा कि पापड़ बनाने की परंपरा जो है वो हमारी दादी नानी के जमाने से चली आ रही है। आपको याद है कि पुरानी फिल्मों में आपने देखा होगा या अपनी मम्मी को कभी ये करते हुए देखा होगा कि बहुत सारी औरतें जो हैं वो मिलकर अपने घर की छतों पर पापड़ बनाती हैं, सुखाती हैं, बातचीत भी करती हैं। पुराने जमाने में पापड़ बनाना एक बहुत ही कम्युनिटी वाला काम था। जी हाँ, जो लोगों को आपस में जोड़ता था। और अगर हम हमारे देश की बात करें तो दूसरे खाद्य पदार्थों की ही तरह पापड़ भी नियमित उपयोग में शामिल है। अब आपको तो पता ही है कि पापड़ जो है वो रोटी की तरह गोल होता है, पतला होता है और बड़ा ही स्वादिष्ट होता है। मुझे तो इतना अच्छा लगता है पापड़ कि मैं हमेशा जब भी किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाती हूँ तो मसाला पापड़ जरूर ऑर्डर करती हूँ। और आम तौर पे सभी मौकों या त्योहारों पर भी पापड़ जरूर परोसा जाता है। इसीलिए इसकी खपत जो है हमारे देश के हर शहर और हर गांव के हर घर में होती है। मतलब अगर आप पापड़ का उद्योग करते हैं तो आपका करियर जो है वो उज्जवल ही उज्जवल है। अब भाई कोई भी व्यक्ति हो, छोटा या बड़ा हो, चाहे वो किसी भी एज का हो, सबको पापड़ पसंद है। तो अब आप खुद ही सोचिए, अगर आप पापड़ का व्यवसाय करते हैं तो कितना फायदा आपको हो सकता है। और जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल जो है प्रतियोगिता का दौर है, कंपेटिटिव वर्ल्ड है, तो अगर आप पापड़ बना ही रहे हैं तो क्यों ना आप ये भी सीखें कि अच्छी और बेहतर क्वालिटी का पापड़ कैसे बनाया जाता है, ताकि जब आप अपना व्यवसाय शुरू करें, उस पर मेहनत करें, तो आपका पापड़ जो है वो बहुत ज्यादा बिके। भाई मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आज इस वीडियो में मैं आपकी होस्ट Sugandh Sharma इंडियन मनी के इस Hindi यूट्यूब चैनल पे आपको पापड़ के बारे में तो इंफॉर्मेशन दूंगी ही, साथ साथ ये भी बताऊंगी कि किस तरह से आप उसका बिजनेस शुरू कर सकते हैं और ये भी बताऊंगी कि आप कितने ज्यादा रुपए कमा सकते हैं। तो जुड़े रहिए इस वीडियो के अंत तक और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर दीजिए। चलिए अब ये जान लेते हैं कि कितने प्रकार के पापड़ होते हैं। भाई सबसे ज्यादा बिकते हैं आलू के पापड़।
मूंग दाल के पापड़, उड़द दाल के पापड़, साबुत दाने के पापड़, और आजकल तो पापड़ की अलग-अलग वैरायटीज आ गई हैं। मेथी पापड़, ये पापड़, वो पापड़, मतलब पापड़ ही पापड़ हैं हर जगह। अब मान लीजिए कि आपको आलू के पापड़ बनाने हैं, बड़ा इजी है पापड़ बनाना, मम्मी से पूछ लीजिए, वही आपको बता देंगी। बस आलू उबालिए, उसे आप जो है मसाले वगैरह मिक्स करके बैटर बनाइए, धूप में उसे बेलिए और दो तीन घंटे उसे धूप में सुखाइए, बस आपके पापड़ तैयार हो जाएंगे। फिर उन्हें उठाकर सेफ जगह पे रख दीजिए। इतना इजी है पापड़ बनाना। लेकिन क्या सिर्फ ये सुनने से पापड़ का बिजनेस शुरू कर पाएंगे? नहीं ना। तो चलिए आपको थोड़ी और जानकारी देती हूँ। चाहे आप एक महिला हैं या आप एक पुरुष हैं, पापड़ का बिजनेस करना जो है बेहद आसान और लाभदायक है, लेकिन आप इसे अकेले नहीं कर सकते। आपको पापड़ बनाने के लिए और भी लोगों की मदद लग सकती है। तो आप अपने अंडर एक या दो लेडीज को रख सकते हैं, जेंट्स को रख सकते हैं, उन्हें भी सिखा सकते हैं कि पापड़ कैसे बनाना है, और फिर आप सब मिलकर पापड़ बना सकते हैं। इतना ही नहीं, आपका व्यवसाय जो है वो शुरू होते ही आपको मुनाफा देना शुरू कर देगा, क्योंकि पापड़ बनाने का बिजनेस जो है इसमें लागत जो है वो बड़ी कम लगती है। मतलब आप मिनिमम अमाउंट से भी पापड़ बनाने का बिजनेस शुरू कर सकते हैं और अपने साथ-साथ दूसरों को भी रोजगार दे सकते हैं। भाई हमारे प्रधानमंत्री तो कहते ही है ना, मेक इन इंडिया। तो पापड़ का बिजनेस एक ऐसा व्यवसाय है जिसे शुरू करके आप जो हैं लोगों को रोजगार दे सकते हैं और खुद भी आत्मनिर्भर बन सकते हैं। पापड़ का बिजनेस करने का बेस्ट तरीका है कि आप उसे घर से ही शुरू करें। इसलिए जितनी भी होम मेकर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनसे मैं कहना चाहूंगी कि अगर आप चाहते हैं कोई ऐसा बिजनेस करना जिसे करते करते घर के काम भी हो जाएं और बिजनेस भी हो जाए, कमाई भी हो जाए, तो पापड़ का बिजनेस एक बेस्ट बिजनेस है। दूसरे लोग जिन्हें मैं सजेस्ट करूंगी कि वो पापड़ का बिजनेस जरूर करें वो हैं रिटायर्ड पीपल। भाई रिटायरमेंट के बाद हम क्या करते हैं? बच्चों पे डिपेंडेंट हो जाते हैं और फिर अपने ही घर में बागबान मूवी के सीन चलने लगते हैं। बेटा मेरा चश्मा बनवा दो, बेटा मेरे लिए नई शर्ट सिलवा दो, और बहू बेटा आपके नाती पोती सब अपनी अपनी लाइफ में बिजी हैं, किसी को हमारी नहीं पड़ी होती। ऐसे लोग जो इस बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम का शिकार हैं, उनसे मैं कहना चाहूंगी कि आप शुरू कर सकते हैं अपना पापड़ का बिजनेस। घर में थोड़ी सी जगह अगर आपके पास है, छत है, थोड़े से पैसे हैं, तो आप इसे शुरू करके एक्स्ट्रा इनकम कमा सकते हैं और अपनी बुजुर्ग अवस्था को एक बहुत ही ज्यादा लाइफ का अच्छा वक्त बना सकते हैं। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हमारे देश में पापड़ बनाने का काम अक्सर औरतें करती हैं, लेकिन अब बहुत सारे पुरुष भी जो हैं वो इस फील्ड में आ गए हैं। अच्छा, औरतें क्यों करती हैं ये भी बता देती हूँ, क्योंकि एक्चुअली में पापड़ बनाने का काम सिर्फ आधे ही दिन का काम होता है। सुबह जल्दी उठ के वो आलू उबालने रख देती हैं, पापड़ बना लेती हैं, बिजनेस का बिजनेस हो गया, घर के काम भी हो जाते हैं और घर वालों की देखरेख भी हो गई। लेकिन जितना मैं बोल रही हूं उतना भी आसान नहीं है। कोई भी बिजनेस शुरू करने से पहले उसकी पूरी रिसर्च, उसकी पूरी जानकारी हासिल करना जो है दोस्तों वो बहुत ज्यादा जरूरी है। तो इसीलिए मैं आपसे कहूंगी कि अगर आपके मन में मेरी बातें सुनकर पापड़ का बिजनेस शुरू करने का विचार उमड़ गया है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। जी हाँ, अगर आप एक फ्रीलांसर हैं जो अपनी जॉब या अपने फ्रीलांस काम के साथ साथ इस बिजनेस को करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। एक्चुअली में मैं आपको बता दूं कि जब मैंने इस पे रिसर्च करी तो मैंने अपनी मासी को सजेस्ट किया कि वो पापड़ बनाने का बिजनेस शुरू करें और अब वो लग गई हैं इस काम पे। जी हाँ, उन्होंने कदम उठा लिए हैं अपने आप को आत्मनिर्भर बनाने का। एक्चुअली में पापड़ के बिजनेस के लिए ना मेरे पास एक वर्ड है, इसे एक्चुअली में कहना चाहिए वर्क फ्रॉम होम, क्योंकि पापड़ का बिजनेस जो है वो घर से ही शुरू किया जा सकता है, इसके लिए बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है। अच्छा, अगर आप पापड़ का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि आप छोटे पैमाने पे शुरू करना चाहते हैं या बड़े पैमाने पे। डिमांड और जगह के हिसाब से आप इस बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। आप दस हजार रुपए से लेकर एक लाख रुपए तक की इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। छोटे पैमाने पे करना चाहते हैं तो दस हजार भी बहुत है, बड़े पैमाने पे करेंगे तो एक लाख तकरीबन लगेंगे। आमतौर पे मार्च से लेकर जुलाई तक पापड़ का सीजन होता है जब बहुत ज्यादा डिमांड होती है, लेकिन बारिश के मौसम में भी जो लोग ठीक से प्रिजर्व करके रखते हैं उनके यहाँ के पापड़ बहुत बिकते हैं, क्योंकि बारिशों में अक्सर पापड़ बनाए नहीं जाते क्योंकि धूप जो है वो ज्यादा खिलती नहीं है। और सिर्फ शहरों में ही नहीं, गांव में भी खूब डिमांड होती है पापड़ की। चलिए अब आपको बताती हूँ कि पापड़ बनाने के लिए जगह कितनी चाहिए। पापड़ बनाने के लिए करीब 35 से 40 वर्ग की जगह चाहिए और उन्हें सुखाने के लिए करीब 50 वर्ग की जगह चाहिए। इस कार्य को आप मिनिमम अमाउंट में शुरू कर सकते हैं। जी हाँ, मिनिमम इन्वेस्टमेंट के साथ। पापड़ बनाने के लिए कच्चा माल भी चाहिए होता है, जैसे कि दालें, आटा, मसाला पाउडर, मिर्च, नमक, ये सब चीजें, और जिनमें आप बनाएंगे वो भगोने, ये सारी चीजें जो हैं पापड़ का बिजनेस शुरू करने के लिए कुछ बुनियादी चीजें हैं जो मैं आपको बता रही हूं। और अगर अब आप सोच रहे हैं कि यार बना तो लेंगे लेकिन बेचेंगे कहाँ, मार्केटिंग कैसे करेंगे, कितनी जगहों पे बेच सकते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि पापड़ की ऑलमोस्ट सभी जगह बहुत ही अच्छी मांग है, क्योंकि ये एक ऐसा खाद्य उत्पाद है जो साल भर में सभी घरों और होटलों में खाया जाता है। इसीलिए हम अगर पापड़ बना रहे हैं तो उसे बेचना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। और खासकर उत्सव की अगर मैं बात करूं, होली के टाइम पे पापड़ जो है वो बहुत ज्यादा बिकते हैं। और हमारा देश तो है ही त्योहारों का देश, हर त्योहार में मेहमानों का घर पे आना जाना होता है, पापड़ की खपत होती है और बिक्री भी बहुत होती है। भाई पापड़ इतने फेमस हैं कि लोग भारत से पापड़ खरीद कर विदेश ले जाते हैं, क्योंकि वहां पर पापड़ जो है वो आसानी से मिलते ही नहीं है। आपको तो पता ही होगा कि कितने सारे ऐसे एनआरआईज हैं जो भारतीय पापड़ों के दीवाने हैं और वहां नहीं मिलते तो इंडिया से ले जाते हैं। अच्छा, ये भी बता दूं मैं आपको कि पापड़ भारत से 40 से अधिक देशों को निर्यात किया जाता है, यानी कि एक्सपोर्ट किया जाता है। Britain, America, Arab, Singapore, Nigeria, Oman, Malaysia, Kuwait, Canada, Bahrain, Australia, कितनी सारी कंट्रीज हैं जहां पे पापड़ को एक्सपोर्ट किया जाता है। तो अब आप खुद ही सोचिए कि अगर आप अपना खुद का एक सशक्त पापड़ ब्रांड बनाते हैं तो आप उसे कितनी सारी कंट्रीज में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपको यह भी बता दूं कि पापड़ जो है वो इंडिया से कहां-कहां एक्सपोर्ट किया जाता है। भाई आमतौर पे इंडिया से पापड़ जाता है Britain, America, Singapore, Nigeria, Oman, Malaysia, Kuwait, Canada, Bahrain और ऑस्ट्रेलिया। खुद सोचिए कितनी ज्यादा डिमांड है पापड़ की दुनिया भर में, और भारत में बनता है पापड़। आप अपना खुद का ब्रांड क्रिएट कर सकते हैं, आप एक सशक्त बिजनेस जो है उसे एस्टैब्लिश कर सकते हैं। बस थोड़ी सी मेहनत और थोड़ी सी लगन की जरूरत है। लेकिन दोस्तों, क्या मेरी ये बातें सुनकर बिजनेस शुरू हो पाएगा? नहीं ना। मुझे लगता है कि आपको एक एक्सपर्ट की जरूरत है, यानी कि एक मेंटर की, एक गुरु की जरूरत है। तो हमारे इंडियन मनी डॉट कॉम के Financial Freedom App पे हमारे एक्सपर्ट जो हैं वो आपको बताएंगे कि पापड़ का बिजनेस कैसे करते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारे पापड़ बिजनेस के कोर्स की एक झलक। दोस्तों, कहते हैं कि अगर आप ठान लें तो कुछ भी नामुमकिन नहीं होता। ये हैं शालिनी अग्निहोत्री, आपकी इस कोर्स की गुरु यानी कि मेंटर। 14 सालों से ये होममेड papad business चला रही हैं और लाखों रुपए कमा रही हैं। इतना ही नहीं, इन्होंने आज तक बहुत सारी महिलाओं को ट्रेन किया है पापड़ का बिजनेस शुरू करने के लिए।
ये महिला गृह उद्योग में बहुत सारी महिलाओं को ट्रेन करती हैं और पापड़ बनाने का बिजनेस शुरू करवाकर उन्हें भी आत्मनिर्भर बनवाती हैं। ये पिछले 14 सालों से अपने घर से ही होममेड पापड़ बनाने का बिजनेस कर रही हैं और वो भी बिना मशीनों के। इनके घर में 7 से 8 महिलाएं जो हैं वो मिलकर पापड़ बनाती हैं और उसके बाद जो है उन्हें बेचा जाता है। आज इस कोर्स में आपको एंड टू एंड गाइडेंस देंगी मिसेस शालिनी अग्निहोत्री, जो आपको बताएंगी कि किस तरह से आप अपना खुद का होममेड papad business शुरू कर सकते हैं, क्या-क्या चीजें जो हैं वो आपको ध्यान में रखनी है, क्या-क्या चुनौतियां आपको आएंगी और आप उनका सामना कैसे करें। तो चलिए बढ़ते हैं कोर्स की तरफ। तो देखा आपने कि कितनी ज्यादा एक्सपर्टीज है इनकी पापड़ बनाने में, और जब आप इनसे सीखेंगे कि पापड़ का बिजनेस कैसे शुरू करें तो आप भी पापड़ का बिजनेस इजीली कर पाएंगे। मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगी कि हम हमेशा सिर्फ सोचते रहते हैं, कभी एक्शन नहीं लेते, कभी उठ के कुछ करते नहीं हैं। क्यों ना इस बार आप इंडियन मनी डॉट कॉम का Financial Freedom App डाउनलोड करें, आप पापड़ बनाने के कोर्स को पूरा अच्छे से करें, एक ब्लूप्रिंट तैयार करें और शुरू करें पापड़ का बिजनेस। मैं ये आशा करती हूं कि आप आने वाले सालों में सशक्त बने, सक्सेसफुल बने, लेकिन मेरे आशा करने से ये कुछ भी नहीं होगा। आपको ही अपनी लाइफ के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, आपको ही वो कदम लेना पड़ेगा, आपको ही उस डगर पे चलना पड़ेगा जिस पे चलने के बाद आप अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे। जितनी भी महिलाएं ये वीडियो देख रही हैं उनसे मैं कहूंगी कि बस दूसरों पे डिपेंडेंट होना छोड़ दें और आत्मनिर्भर बने। जितने भी पुरुष ये वीडियो देख रहे हैं उनसे मैं कहना चाहूंगी कि पापड़ बनाना सिर्फ महिलाओं का काम नहीं है, आप भी इस बिजनेस को शुरू करके लाखों रुपए कमा सकते हैं। और मैंने जैसा कि पहले भी कहा, जो रिटायर्ड लोग हैं आपको तो ये बिजनेस करना ही चाहिए। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो चिंता मत कीजिए, मुद्रा लोन के तहत सरकार लोन देती है कोई भी गृह उद्योग शुरू करने के लिए। ये बातें और ऐसी ही बहुत सारी और बातें जानिए फाइनेंस के बारे में, बिजनेस के बारे में हमारे ऐप से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे उन लोगों के साथ शेयर करें जिन्हें इसे देखने की ज़रूरत है, जिन्हें आप मोटिवेट करना चाहते हैं कि वो कोई बिजनेस शुरू करें। इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मेरा नाम ज़रूर याद रखें। This is your host Sugandh signing off.